हेलो दोस्तों, मैं वासु हाजिर हूँ AgainsttheSupremeGod के एक और नए एपिसोड 47 के साथ। लेकिन उससे पहले अगर जो आप मेरे चैनल पर नए हो और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो मेरी प्रीवियस पार्ट्स को देख लो जाकर, जिसकी वजह से आपको इसकी स्टोरी लाइन बढ़िया से पल्ले पड़ने लगेगी। तो जाइए देख लीजिए। तो बिना किसी देरी के चालू करते हैं। सीन की स्टार्टिंग पिछले वीडियो की एंडिंग से होती है, जहां पर ची असिस्टेंट से ट्रेजरी की की ले लेता है और ची ये कर कर अंदर ही अंदर बहुत ही ज्यादा खुश भी हो रहा होता है। और उस तरफ पैट्रियाज और तियानन बड़ी तेजी से वहां से निकल जाते हैं और यहीं से सीन चेंज होकर हॉल पर आता है, जहां पर ची उस Treasure रूम की की को यूज करते हुए उस ट्रेजरी रूम के अंदर आ चुका हुआ होता है। ची बोलता है, जियाओ क्लैन ने हजारों सालों से यहाँ पर अपने ट्रेजर्स को प्रिजर्व करके रखा था, तो यहाँ पर इन Treasure के बिना जियाओ क्लैन की ब्रांच फैमिली का क्या होगा। और ये बोलते हुए वो अपने हेवनली पॉइजन पर्ल को एक्टिवेट करता है।
ती अपने पॉइजन
पर्ल की स्टोरेज स्पेस पावर को यूज करते हुए वहां पर रखे जितने भी Treasure और मेडिसिन थी उनको अपने स्पेस में रखने लगता है। बोलता है, आज यहाँ पर जितना कुछ है ये सब मेरा होगा, क्योंकि मुझे यहाँ पर केवल हर्ब्स नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पर रखे जितनी भी चीजें हैं यहाँ पर वो सब चीजें चाहिए।
क्योंकि
और ये बोलते हुए ची उस प्रोफाउंड अर्थ रेलम की स्वॉर्ड को अपने पॉइजन पर्ल में रख लेता है। पर तभी ची को उस स्वॉर्ड बॉक्स के नीचे एक और बॉक्स दिखता है, जिस बॉक्स को वहां पर देखकर ची बोलता है, आखिरकार इसके नीचे ये चीज क्या है।
ची जब उस बॉक्स को ओपन करता है तो वहाँ के एंशिएंट वेपन्स को देखकर वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है। उस बॉक्स के अंदर कुछ गन और कुछ ग्रेनेड होते हैं। ची बोलता है, मुझे मालूम तो नहीं है आखिरकार ये किस तरीके के वेपन है, पर देखने में ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहे हैं। ची जब उस गन को उठाता है तो उसके ट्रिगर को देखकर वो उसे स्क्वीज कर देता है। गन के उस ट्रिगर को दबाने की वजह से गन से एक बुलेट निकलती है जो फायर से घिरी हुई होती है और वो बुलेट जाकर सामने की दीवार पर लगती है, जिसकी वजह से उस दीवार में होल हो जाता है और पूरी दीवार में क्रैक भी पड़ जाते हैं। ची उस वेपन की इस तरीके की पावर्स को देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान था। ची अपने मन में बोलता है, ये वेपन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है।
ची बोलता
बोलता है, ये वेपन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि इसकी बुलेट में जो पॉइजन है, अगर जो वो किसी को भी स्क्रैच कर कर निकल जाए तो वो बंदा वहीं पर मर जाएगा। और यहीं से सीन चेंज होकर तीन घंटे बाद पर आता है, जहाँ पर ची ने अपने पॉइजन पर्ल को यूज़ करते हुए पूरी ट्रेजरी को खाली कर दिया होता है। ची बोलता है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि उन लोगों से बिना पूछे मैंने उनकी पूरी की पूरी ट्रेजरी को खाली कर दिया, इसलिए मैं यहाँ पर उनके सबके लिए कुछ ना कुछ तो छोड़ के जाना चाहता हूँ। ये बोलते हुए वो अपनी टाइगर सोल वेपन को बाहर निकाल लेता है और वहीं पर खड़ा होकर एक इविल सी स्माइल करने लगता है, जिसके बाद का सीन हमें नहीं दिखाया जाता है। और यहीं से सीन चेंज होकर हमें दिखाया जाता है कि ची ट्रेजरी रूम से बाहर आ जाता है। ची वहां से डायरेक्ट लुओ चेंग के रूम में आ जाता है, अपने साथ में एक मेडिसिन का बाउल लेकर। लुओ चेंग पूछता है कि ग्रैंडफादर, क्या मेरे फादर अभी तक आए नहीं हैं? ये बोलते हुए लुओ चेंग युनची की लाई हुई मेडिसिन को पी लेता है और पूछता है कि मेरे फादर कब आएंगे। जी यहाँ पर अब अपना असली रंग दिखाना चालू करता है। वो बोलता है, जैसा मैंने टाइम बनाकर रखा था वो उसी हिसाब से आ जाएगा, लेकिन जब तक वो आएगा तब तक तुम सो चुके हुए होगे और जब तक तुम कल सुबह उठोगे तब तक तुम्हारी पूरी की पूरी प्रोफाउंड वेन्स डिस्ट्रॉय हो चुकी होंगी। इनफैक्ट दस हांगफुई मिलकर तुम्हारी इन प्रोफाउंड वेन्स को हील नहीं कर पाएंगे। उसकी इस तरीके की बात सुनकर लुओ चेंग घबरा जाता है, पर तभी वहां पर लुओ चेंग को कुछ चक्कर सा महसूस होने लगता है। लुओ चेंग ची से बोलता है कि आप यहाँ पर किस तरीके का मजाक कर रहे हो।
ये सुनना ही था कि चीफ वापस से पीछे मुड़ जाता है और अपने मुंह पर हाथ रखते हुए बोलता है, तुम्हारा ग्रैंडफादर होने के नाते मैं तुम्हें एक आखिरी चीज़ बताना चाहता हूँ। ये बोलते साथ ही ची अपनी भेस बदलने वाली टेक्निक को डीएक्टिवेट करता है और युनलोंग से बोलता है कि अपने ग्रैंडफादर की तरफ ध्यान से देख लो। लुओ चेंग ची को वहाँ पर देखकर बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है। लुओ चेंग बोलता है, युनची तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? नामुमकिन, तुम यहाँ पर कैसे आए? ची युनलोंग से बोलता है, बच्चे तेरे संस्कार यहाँ पर कहाँ गए, तू अपने ग्रैंडफादर को उनके नाम से बुला रहा है। पर तभी ची के बोलते साथ ही लुओ चेंग के वहाँ पर मुंह से ब्लड आने लगता है, उसकी तबीयत वहाँ पर और भी ज़्यादा खराब होने लगती है। लुओ चेंग अपनी जान बचाने के लिए हेल्प हेल्प चिल्लाते हुए अपने बेड से छलांग लगा देता है और ज़मीन पर आ जाता है। बोलता है, ये जगह तुम्हारे सेक्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है क्योंकि तुम्हारे फादर ने तुम्हारी रिकवरी के लिए इस जगह को चूज़ किया था। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे फादर यहाँ पर किसी ऐरे गहरे को आने देंगे? लुओ चेंग ज़मीन पर पड़ा हुआ होता है। ची बोलता है, इसलिए तुम यहाँ पर अपना मुंह बंद रखो। ची बोलता है, तुम चिंता मत करो, टाइगर अपने बच्चों को कभी नहीं खाता। ची ये बोलते साथ ही लुओ चेंग को अपनी गोद में उठा लेता है। लुओ चेंग ची से बोलता है, तुमने ये सब कर कर ठीक नहीं किया, मेरे फादर को तुमने इस फाइट में इन्वॉल्व कर लिया है। ची हंसते हुए बोलता है, तुम मेरी चिंता मत करो और अपनी पूरी ज़िंदगी इस बेड पर गुजार दो। और ये बोलते साथ ही ची लुओ चेंग को उस बेड पर फेंक देता है, जिसके साथ ही ची अपनी भेस बदलने वाली टेक्निक को यूज़ करता है और वापस से फिजिशियन वाले रूप में आ जाता है। ची वापस घूमते हुए लुओ चेंग से बोलता है, अगर जो तुम यहाँ पर किसी को इस चीज़ के लिए ब्लेम करना चाहते हो तो तुम अपने आप को ब्लेम कर सकते हो क्योंकि ये सब तुमने नहीं किया है। ये बोलते साथ ही ची लुओ चेंग के रूम से बाहर भी आ जाता है और यहीं से वो दौड़ते हुए जियाओ क्लैन से बाहर निकलने के लिए जाने लगता है, पर वो बाहर का रास्ता भूल गया था। ची हाँफते हुए बोलता है, जियाओ क्लैन से बिना गाइड के बाहर निकलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ची वहीं पर रुककर बोलता है, मुझे लगता है मुझे यहाँ पर रुककर उन दोनों का इंतजार करना चाहिए जिसमें वो लोग यहाँ पर आकर मुझे एक गाइड दे बाहर जाने के लिए। ये बोलना ही था कि पेट्रियाज और असिस्टेंट सीनियर सीनियर करते हुए उसके पीछे पहुँच जाते हैं। पैट्रियाज ची के पास आते हुए बोलता है, सीनियर आपका गेस बिल्कुल करेक्ट था। ब्लैक मून मर्चेंट गिल्ड के पास सच में एम्परर प्रोफाउंड रेलम का ड्रैगन कोर था, जिसके साथ ही हमने उसे सक्सेसफुली खरीद भी लिया। ची उससे पूछता है कि आखिरकार उसने कितने कॉइन में उस ड्रैगन कोर को खरीदा। जब पैट्रियाज अपनी रकम बताता है तो ची बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है। पैट्रियाज बताता है कि उसने इस एम्परर प्रोफाउंड रेलम के ड्रैगन कोर को six million purple profound coin में खरीदा है, लेकिन अगर जो हमारे पास वो पर्पल गोल्डन कॉइन ना होता तो शायद ही हम इसको खरीद पाते। ची अपने मन में बोलता है, मैंने ब्लैक मून मर्चेंट गिल्ड वालों को ये ड्रैगन कोर केवल पचास हज़ार पर्पल प्रोफाउंड कॉइन में बेचा था, लेकिन उन लोगों ने इन लोगों को ये छः मिलियन में बेच दिया। पैट्रियाज ची से बोलता है, ये ड्रैगन प्रोफाउंड कोर बहुत ज़्यादा प्रीशियस है, इसलिए फ्यूचर में कोई ट्रबल ना हो, इसलिए आप इसे लुओ चेंग के ऊपर जल्द से जल्द यूज़ कर लीजिए। ची बोलता है, उस मेडिसिन को बनाने के लिए मुझे यहाँ पर कुछ और प्रीशियस हर्ब्स की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके लिए मैं खुद गिल्ड में जाकर उन हर्ब्स को पिक करूंगा। तुम यहाँ पर केवल मुझे एक गाइड दे दो। ये बोलते साथ ही पैट्रियाज अपना एक गार्ड ची के साथ भेज देते हैं। और यहीं से सीन चेंज होकर हमें न्यू मून प्रोफाउंड मेनर पर दिखाया जाता है, जहाँ पर सिस्टर जुएरू घबराहट में इधर उधर चक्कर लगा रही होती है। वहीं पर सिस्टर जुएरू युनबा से घबराहट में पूछती है कि आखिरकार तुम्हारा ब्रदर इन लॉ आखिर गया कहाँ? युनबा बोलता है, मुझे नहीं पता, उन्होंने केवल एक नोट छोड़ा था जिस पर लिखा था कि मेरी चिंता मत करना।
लेकिन आपके कहने पर मैं उन्हें फिर से ढूँढने के लिए जा रहा हूँ।
युनबा वहाँ पर युनची को ढूँढने के लिए वहाँ से चला जाता है। पर तभी सिस्टर जुएरू के पीछे एक आदमी आता है। वो बोलता है, हमें युनची को ढूंढते हुए यहाँ पर लगभग लगभग पाँच दिन हो गए, लेकिन वो हमें पूरी सिटी में नहीं मिला। मुझे लगता है कि वो जियाओ क्लैन की ब्रांच फैमिली के हत्थे चढ़ गया होगा। अगर जो ऐसी बात है तो ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा बुरा है। सिस्टर जुएरू गुस्से में आकर बोलती हैं, मुझे वो लड़का जिंदा चाहिए और अगर जो वो मर गया है तो मुझे उसकी बॉडी देखनी है, और अगर जो वो अभी भी जिंदा है तो मुझे उसे किसी भी हालत में बचाना है। हमें दिखाया जाता है वो पीछे खड़ा इंसान कोई और नहीं मास्टर किन होता है। मास्टर किन बोलता है, यो हाइनेस, आप उस लड़के को इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों देती हैं? हमारे ब्लू वाइन प्रोफाउंड मैनर का जियो चेंग उससे कई ज़्यादा टैलेंटेड है। सिस्टर जुएरू बोलती हैं, ऐसा नहीं है, मैंने फैंग जियो चेंग को सबसे पहले इस चीज़ के लिए चूज़ किया था, ये जानते हुए कि उसने अपने सेक्ट हेवन सीरिंग सेक्ट को भी अपने प्राइड के लिए बेट्रे कर दिया था। लेकिन कुछ भी हो, वो अभी भी सेक्ट लीडर का बेटा है और अगर जो वो रॉयल फैमिली में एंटर कर गया तो वो इससे भी ज़्यादा और भी घमंडी हो जाएगा। और तो और वो एक भेड़िए के जैसा प्राइडफुल है, यहाँ तक उसने अपने प्राइड के लिए अपने हेवन सीरिंग सेक्ट को तक बिट्रे कर दिया। तुम ही बताओ, ऐसे इंसान कैसे हमारी रॉयल फैमिली के साथ ईमानदार रह सकता है? जिस इंसान ने अपनों को छोड़ दिया वो हमारा क्या होगा? और दूसरी तरफ युनची है जो इतना ज़्यादा टैलेंटेड नहीं है, लेकिन इतनी ज़्यादा लो लेवल होने के बाद भी उसने जियाओ लुओचेंग को पूरी तरीके से क्रिपल कर दिया। और तो और उसके दिल को पढ़ पाना ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। यहाँ तक मैंने अपने बचपन से लोगों के दिलों को पढ़ने की ट्रेनिंग ली है, लेकिन मैं भी ये जान नहीं पाई कि आखिरकार युनची के दिल में चल क्या रहा है। मास्टर किन बोलते हैं, योहाइनस आपने सही कहा, लेकिन मुझे लगता है इस तरीके के इंसान को हैंडल करना फैंग जियोचेंग से भी ज़्यादा मुश्किल है। सिस्टर जुएरू बोलती हैं, मुझे उसे कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे केवल उसे अपने एहसान के तले दबाना होगा और जब वक्त आने पर अगर जो उसने मेरी रॉयल फैमिली को रिप्रेजेंट किया तो मैं उसी से सेटिस्फाई हो जाऊंगी। मास्टर किन बोलते हैं, अगर जो ऐसी बात है तो मैं उसे आपके साथ ढूंढने के लिए खुद चलना चाहूँगा। सिस्टर जुएरू बोलती हैं, कोई ज़रूरत नहीं है, मैं उसे ढूंढने के लिए अकेले जाऊंगी और ज़रूरत पड़ने पर मैं अपनी आइडेंटिटी को भी रिवील कर दूंगी। और यहीं से सीन चेंज होकर जियाओ क्लैन की ब्रांच फैमिली पर आता है, जहां पर पैट्रियाज खुश होते हुए बोलते हैं कि असिस्टेंट जल्द से जल्द इस ट्रेजरी रूम का गेट खोलो, हमें जल्दी से इस एम्परर प्रोफाउंड रेलम के ड्रैगन कोर को रखने के लिए एक सूटेबल बॉक्स ढूंढना होगा, क्योंकि मेरा बेटा फ्यूचर में इसकी वजह से इनविंसिबल बनने वाला है। पर जब असिस्टेंट गेट को खोलता है तो वहां पर देखकर वो शॉक हो जाता है। ट्रेजरी रूम की हालत देखकर असिस्टेंट हक्का पक्का रह गया था, उसके हलक से आवाज तक नहीं निकल रही थी। असिस्टेंट पेट्रियाज को बुलाकर ट्रेजरी रूम की तरफ देखने के लिए बोलता है। पेट्रियाज असिस्टेंट से पूछता है कि आखिर हुआ क्या, लेकिन ट्रेजरी रूम की तरफ जब उसकी नजर जाती है तो उसकी आंखें फट जाती हैं। पूरा का पूरा ट्रेजरी रूम खाली पड़ा था। पेट्रियाज अंदर आकर चारों तरफ घूमकर देखता है और बोलता है, आखिरकार यहाँ पर हुआ क्या है, सारे के सारे Treasure आखिर गए कहाँ? और ट्रेजरी रूम की ये हालत देखकर पेट्रियाज गुस्से में आकर अपनी प्रोफाउंड स्ट्रेंथ को रिलीज करने लगता है। पर तभी असिस्टेंट को पेट्रियाज की डेंस प्रोफाउंड स्ट्रेंथ में कुछ दिखता है। वो पेट्रियाज से उस तरफ देखने के लिए बोलता है। असिस्टेंट दीवार की तरफ इशारा करता है। पेट्रियाज जब उस तरफ देखता है तो वहाँ पर दीवार पर कुछ धुंधला धुंधला लिखा होता है और पास जाकर जब वहाँ पर देखते हैं तो वहाँ पर ची ने कुछ उनके लिए मैसेज छोड़े होते हैं। बुढ़े खुसट जियाओ तियानन, मैं तुम्हारी और अपने पोते की सारी की सारी ऑफरिंग्स को एक्सेप्ट करता हूँ, पर ये फैक्ट है कि इन दो दिनों में तुम लोगों ने मुझे यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करा है, इसलिए मैं यहाँ पर तुम्हें दो सीक्रेट बताना चाहता हूँ। पहला सीक्रेट कि मेरा ग्रैंडसन पूरी तरीके से क्रिपल हो चुका है और असली हांगफुई भी उसे ठीक करने के लिए नहीं सोच सकता।
दूसरा सीक्रेट जो ड्रैगन प्रोफाउंड कोर तुम्हारे पास है वो पूरी तरीके से फेक है। ये सुनकर पैट्रियाज के मुंह से खून आने लगता है। उनके हाथ से छूटकर वो ड्रैगन प्रोफाउंड कोर टूट जाता है। इतना बड़ा झटका पाकर वो वहीं पर बेहोश हो जाते हैं। उनके मुंह से उनकी सोल भी बाहर आ जाती है। असिस्टेंट पैट्रियाज को अपने पास अपनी गोद में रख लेता है, उनको कंसर्न करने लगता है। और यहीं पर हमारे इस एपिसोड की एंडिंग होती है। तो क्या होगा आगे? क्या चीज सच में जियाओ क्लैन की ट्रेजरी को लूट कर यहाँ से सक्सेसफुली जा पाएगा या पैट्रियाज के हाथों पकड़ा जाएगा और टॉर्चर किया जाएगा? जानने के लिए बने रहे AgainsttheSupremeGod के एपिसोड पर। सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल prfoundmanga को और इस सीरीज से रिलेटेड नए नए अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को हिट कर ले। हमारे हर एक नई वीडियो के नोटिफिकेशंस के साथ होती रहेगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए खाते पीते रहें, खुश रहें, अपने और अपने प्यारों का ख्याल रखें। Peace out.